नमस्कार, spenza के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Tile Adhesive के बारे में कि Tile Adhesive क्या होता है और हमारे घर में डिफरेंट डिफरेंट Tile प्रोजेक्ट्स जैसे कि फ्लोरिंग, एलिवेशन पर Tile लगाना, स्विमिंग पूल में Tile लगाना या किसी भी तरीके की Tile पेस्टिंग के लिए Tile Adhesive क्यों ज़रूरी है। आसान शब्दों में अगर मैं बात करूं तो Tile Adhesive, जिसे Tile ग्लू भी कहा जाता है, एक तरीके का स्पेशलाइज्ड केमिकल है जो किसी भी तरीके के स्टोन या Tile को वॉल पर या फ्लोर पर इफेक्टिवली पेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है। इसके अलावा Adhesive आपकी Tile को सबस्ट्रेट्स जैसे कि वुड, मेटल, कंक्रीट पर भी पेस्ट करने के लिए यूज किया जा सकता है। अब बात करते हैं Adhesive और सीमेंट के कंपैरिजन की। ट्रेडिशनली सीमेंट Tile को पेस्ट करने के लिए यूज किया जाता था, लेकिन इसमें क्रैक्स और Tile के टूटने और उखड़ने की समस्याएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। Tile Adhesive हमें एक फ्लेक्सिबल और रिलायबल सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है और इसकी एप्लीकेशन भी बहुत ज्यादा आसान है। आज हम लोग अपने घरों में बड़े-बड़े साइज की Tiles का यूज करते हैं, एलिवेशन में Tiles लगवाते हैं, हम स्टोन, वुड, इवन कंक्रीट और मेटल पर भी Tile की पेस्टिंग करवाते हैं। ये सभी Tile एप्लीकेशंस सीमेंट के साथ पॉसिबल ही नहीं है, हमें Adhesive का यूज करना ही पड़ेगा। और जब बात आती है सबसे बेस्ट Tile Adhesive की, Spenza stands out from the rest. Spenza Tile Adhesive ना सिर्फ हाई परफॉर्मेंस देते हैं बल्कि ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी हैं और किसी भी मौसम को आसानी से झेल सकते हैं। Spenza के सभी Adhesives इंटरनेशनल क्वालिटी को मैच करते हुए मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। Adhesive के एडवांटेजेस की अगर हम बात करें, first is stronger bonding strength. Adhesive आपकी Tile को सरफेस पर एक मजबूत बॉन्ड के साथ चिपकाते हैं, जिससे Tile के उखड़ने का खतरा बिल्कुल खत्म हो जाता है। Next point is flexibility and crack resistance. Adhesive लचीले होते हैं और सरफेस की हल्की मूवमेंट को सह सकते हैं। आमतौर पर हम देखते हैं कि Tile के अंदर क्रैक आ जाता है, ये क्रैक सरफेस के श्रिंक होने की वजह से आता है। अगर आपने Spenza का Tile Adhesive यूज किया है तो Tile में क्रैक आने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। Next point is ease of application. Adhesive को अप्लाई करना बेहद इजी होता है और ये एक आसान प्रोसेस के साथ तैयार भी किए जा सकते हैं। Next point is water and moisture resistance. Adhesive पानी और नमी को रेजिस्ट करते हैं, इसलिए ये आपके किचन और bathroom के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इवन स्विमिंग पूल में भी Tile पेस्ट करने के लिए आप Spenza का Adhesive यूज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि Adhesive के मिक्सचर को कैसे प्रिपेयर किया जाता है। सबसे पहले इंश्योर करें कि जिस सरफेस पर आप Tile लगाना चाहते हैं वो बिल्कुल क्लीन और स्मूथ हो। उस सरफेस पर कोई भी डस्ट, डर्ट या लूज पार्टिकल्स नहीं होने चाहिए। अब Adhesive का पेस्ट बनाने के लिए एक क्लीन बकेट लें और उसमें रिकमेंडेड मात्रा में पानी डालें। फिर धीरे-धीरे Adhesive पाउडर डालें और उसे एक इलेक्ट्रिक मिक्सर के साथ अच्छे से मिक्स करें ताकि कोई लम्प्स ना रहें और एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। आप मिक्स्ड Adhesive को नोच ट्रवल की मदद से सरफेस पर स्प्रेड करें। ट्रवल को थोड़े एंगल पर रखें और Adhesive की एक यूनिफॉर्म लेयर बनाएं।
ये इंश्योर करें कि Adhesive की मोटाई यूनिफॉर्म हो और पूरे सरफेस पर कवर हो जाए। इसके बाद अब Tile को Adhesive पर केयरफुली प्लेस करें और उन्हें थोड़ा प्रेस करें। आप एक Tile स्पेसर का यूज़ कर सकते हैं to maintain even spacing between tiles. Next step में Tile को पोजीशन में एडजस्ट करने के लिए आप रबर मैलेट को हाथ से या जेंटली टैप करें to ensure they are set in place. Last step में आप Tile को सेट होने के लिए टाइम दें, जनरली 10 से 12 घंटे। अब हम बात करेंगे कि हम किस टाइप के Adhesive को किस किस सरफेस पर यूज कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फ्लोर की। Adhesive का यूज कॉमनली फ्लोर पर tiles को पेस्ट करने के लिए किया जाता है, चाहे वो ceramic tiles हो, पोर्सलिन हो या फिर स्टोन। घर के लिविंग रूम, kitchen, bathroom और इवन कमर्शियल स्पेसेस में भी Tile को पेस्ट करने के लिए Adhesive का यूज होता है। जनरली फ्लोर पे Tile को पेस्ट करने के लिए हम Spenza के ग्रे Adhesive का यूज करते हैं। नेक्स्ट वॉल्स की अगर हम बात करें तो adhesive kitchen backsplash, bathroom walls और डेकोरेटिव फीचर वॉल्स में भी Tile पेस्टिंग के लिए यूज किया जा सकता है। इसके लिए हम Spenza का व्हाइट Adhesive प्रेफर करते हैं। अब बात करते हैं wet एरियाज की। Tile Adhesive स्पेशली फॉर्मुलेटेड होते हैं वेट और हाई मॉइस्चर एरियाज में Tile को होल्ड करने के लिए, जैसे कि स्विमिंग पूल्स, शार्स, स्पास में भी Tile पेस्टिंग के लिए हम Adhesive का यूज करते हैं। ये पानी के संपर्क में आने के बाद भी इफेक्टिव बॉन्ड बना के रखते हैं। हम Spenza का डायमंड Adhesive स्विमिंग पूल में Tile पेस्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आउटडोर एरियाज की अगर हम बात करें तो आउटडोर इंस्टॉलेशंस में होने वाले टेम्परेचर चेंजेस और वेदर कंडीशंस का सामना करने के लिए ही Adhesive को डिजाइन किया गया है। इसका यूज बालकनीज, टेरेस और गार्डन पाथवेज में Tile पेस्टिंग के लिए किया जा सकता है। Spenza का रोकफिक्स Adhesive और स्टोनेक्स Adhesive हम आउटडोर प्रोजेक्ट्स में Tile पेस्टिंग के लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंस्टॉलेशन ओवर एग्जिस्टिंग tiles. आज की डेट में घर को रिनोवेट करते हुए हमें Tile को उखाड़ने की बजाय हम उसी एग्जिस्टिंग Tile के ऊपर अपने Adhesive का यूज करके नई Tile को पेस्ट कर सकते हैं। एग्जिस्टिंग tiles के अलावा हम पीयू Adhesive की हेल्प से अपनी Tile को कंक्रीट, वुड या इवन मेटल पर भी पेस्ट कर सकते हैं। इस तरह Adhesive का उपयोग एक वाइड वैरायटी के सरफेसेस और इन्वायरमेंट्स में किया जा सकता है, जो इसे tiling प्रोजेक्ट के लिए एक वर्साटाइल और इसेंशियल टूल बनाता है। वी होप कि Tile Adhesive के बारे में यह जानकारी आपको यूजफुल लगी होगी। For more such informative videos आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे प्रोडक्ट्स की डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जाएं या नीचे दिए गई डिटेल्स पर हमें कॉन्टैक्ट करें। धन्यवाद।